Hello everyone, Rahul Sharma this side from Equity99. I welcome all of you to this daily market outlook and important stocks daily series from Equity99. This particular video is for 26th November 2020. सबसे पहले हम देखते हैं Nifty के लेवल्स। तो हमें लास्ट क्लोजिंग जो मिली थी Nifty में वो थी बारह हज़ार आठ सौ अट्ठावन के लेवल पे। अब बारह हज़ार सात सौ छियालीस का जो लेवल है वो सबसे पहला सपोर्ट पॉइंट है Nifty के लिए। अगर ये लेवल्स टूटते हैं तो नीचे की तरफ में बारह हज़ार छः सौ तैंतीस और बारह हज़ार तीन सौ इक्कीस दूसरे और तीसरे सपोर्ट लेवल्स हैं जो Nifty के पिवट पॉइंट्स के थ्रू हमें मिल रहे हैं। सिमिलरली अपर साइड में देखेंगे तो तेरह हज़ार अट्ठावन सबसे पहला हर्डल पॉइंट है, यानी कि रेजिस्टेंस है Nifty के लिए। इसके क्रॉस ओवर होने के बाद में जो दूसरा और तीसरा रेजिस्टेंस है वो तेरह हज़ार दो सौ अट्ठावन और तेरह हज़ार पाँच सौ सत्तर पे प्लेस्ड है। ये थोड़े से वाइड साइड है, बट चूँकि Nifty में हमने देखा कि काफ़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली तेरह हज़ार के लेवल पे जाते के साथ में, तो यहाँ पे कॉशियस रहना थोड़ा ज़रूरी है, इसलिए हम आपको यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल Nifty के बता रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं bank Nifty के लेवल्स। तो bank Nifty के लेवल्स में लास्ट क्लोजिंग जो हमें मिली थी वो थी उनतीस हज़ार एक सौ छियानवे की। अब सबसे पहला सपोर्ट है अट्ठाईस हज़ार आठ सौ बीस के लेवल पे। अट्ठाईस हज़ार आठ सौ बीस का लेवल अगर टूटता है bank Nifty का तो नीचे की तरफ में जो उसके दूसरे और सपोर्ट, दूसरे और तीसरे सपोर्ट है वो है अट्ठाईस हज़ार चार सौ तिरालीस और सत्ताईस हज़ार तीन सौ सतहत्तर। अपर साइड में bank Nifty के लिए उनतीस हज़ार आठ सौ पिचासी सबसे पहला हर्डल पॉइंट है, यानी कि रेजिस्टेंस है। क्रॉसओवर होने के बाद ही bank Nifty तीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर और इकतीस हज़ार छः सौ चालीस के लेवल्स तक जा सकती है। थोड़ा सा अप, अपसाइड में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, तो आप यहाँ पे ध्यान रखें। स्टॉक स्पेसिफिक रैली इस मार्केट में कंटिन्यूड रहेगी। सबसे पहला स्टॉक जो इस वीडियो में हमने सिलेक्ट किया है आपके लिए वो वेल्सपन कॉर्प है। ये हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी बताया था। इसकी लास्ट क्लोजिंग जो है वो एक सौ पंद्रह दशमलव बीस के लेवल पे मिली है। चार्ट पे इसका स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है, बुलिश पैटर्न बना हुआ है। इसको भी आप किसी भी गिरावट पे परचेज़ करें। एक सौ ग्यारह का रखना होगा यहाँ पे स्टॉप लॉस, और अपसाइड में हमें एक्सपेक्टेशन है एक सौ बीस से लेकर एक सौ पच्चीस के लेवल्स आपको कुछ ही दिनों में आते हुए देखेंगे वेल्सपन कॉर्प के अंदर। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा स्टॉक। तो दूसरा स्टॉक दोस्तों है मोरोपेन लैबोरेटरीज। सो मोरोपेन लैब्स में लास्ट क्लोजिंग जो मिली है वो उनतीस रुपये दस पैसे की है। चार्ट पर स्ट्रक्चर इसका भी काफ़ी अच्छा बुलिश है, काफ़ी अच्छी कैंडल्स और पैटर्न्स हमें यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। इसको आप किसी भी गिरावट पे परचेज़ करें। सिर्फ दो रुपये नीचे है इसका स्टॉप लॉस, और अपसाइड में तैंतीस रुपये से लेके पैंतीस रुपये और थर्टी सेवन के लेवल्स आपको कुछ ही दिनों में आते हुए देखेंगे मोरपेन लैबोरेटरीज के अंदर।
दोस्तों, जैसा कि आपने अभी लास्ट क्लोजिंग में देखा है कि हमें काफ़ी तेरह हज़ार के ऊपर के लेवल में जैसी ही Nifty गई तेरह हज़ार एक सौ पैंतालीस, वहाँ से हमें काफ़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। तो यहाँ पे थोड़ा संभल के ट्रेड करना होगा, कॉशियस रह के ट्रेड करना होगा। दोनों ही साइड मार्केट मूव किया था, अप साइड भी और डाउन साइड भी। तो इसमें शॉर्ट पोजीशन और लॉन्ग पोजीशन दोनों ही ट्रेडर्स के लिए काफ़ी नुकसानदायक रही। सो आपको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कॉशियस रह के यहाँ पे वॉलेटिलिटी को ध्यान में रखते हुए मार्केट में ट्रेड करना होगा। सो ये थी इस वीडियो की जानकारी। आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं Equity99 का। आपको ये सारी जानकारी और मार्केट के अपडेट्स, लाइव मार्केट के अपडेट्स वहाँ पे आपको मिलते हैं। Thank you so much. This was Rahul Sharma from Equity99. Have a very nice day.